नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope सब ठीक होंगे। जब गर्भ में बच्चा नीचे की ओर आ जाता है तो महिलाओं को कौन-कौन से लक्षण नज़र आते हैं जिससे आप अनुमान लगा सकते हैं कि आपकी normal delivery होने वाली है। ये सबसे अहम एक सिम्टम माना जाता है जब बच्चा नीचे की ओर आ जाता है कि आपकी normal delivery हो सकती है। जब तक बच्चा नीचे हेड नहीं करता है आपकी normal delivery नहीं की जाती है, क्योंकि ऐसे में normal delivery में कॉम्प्लिकेशन आ सकते हैं, नाल फंस सकती है बच्चे के गले में, या माँ को कोई ना कोई समस्या आ सकती है। तो बच्चे ने अगर से नीचे कर लिया है, आपकी अल्ट्रासाउंड की रिपोर्ट में आया है बच्चे की पोजीशन बेबी हेड डाउन या Cephalic Position, तो ये लक्षण आपको ज़रूर नज़र आएंगे। इन अंगों में आपको ज़रूर दर्द होगा। तो जैसे ही फ्रेंड्स आपका बच्चा नीचे की ओर आता है, सिर नीचे करता है, सबसे पहले बच्चेदानी के मुंह पर बच्चे का प्रेशर पड़ने के कारण म्यूकस प्लग की जो लेयर बच्चेदानी के मुंह पर लगी रहती है वो रिलीज़ होती है। काफ़ी काफ़ी महिलाओं में ये एक बार में निकल जाता है, यानी कि थक्का जैसा ब्राउन कलर का सफ़ेद रंग का आपको नज़र आ सकता है, और काफ़ी महिलाओं में बलगम की तरह हल्के हल्के फॉर्म में निकल सकता है। पेट के निचले हिस्से में दर्द, कमर के निचले हिस्से में दर्द, योनि में दर्द आपको महसूस हो सकता है, जो कि बच्चे का नीचे आने के बाद अहम लक्षण माने जाते हैं। फ्रीक्वेंटली यूरिनेशन की समस्या आपको रहती है, अगर बार बार पेशाब करने की सेंसेशन आपको लग रही है लेकिन पेशाब आपको नहीं आ रहा है तो आप अनुमान लगा सकते हैं कि आपका बच्चा नीचे की ओर आ चुका है। आपको कूल्हे की हड्डी में दर्द, चलते फिरते उठते समय या यूरिन पास करते समय आपको दर्द महसूस होना, ये भी बच्चे के नीचे आने की तरफ इशारा करता है। पेट नीचे की तरफ लटक जाता है, पेट ज़्यादा कड़क महसूस होगा, बच्चे की मूवमेंट अब आपको कम महसूस होने लगती है। ये सारे सिम्टम्स इशारा करते हैं कि बच्चा normal delivery की पोजीशन ले चुका है, अब आपकी normal delivery का जो रेशियो है वो बढ़ चुका है। जब तक बच्चा नीचे की ओर सर नहीं करता है, ना ही आपके बच्चेदानी का मुंह खुलता है और ना ही आपकी normal delivery हो पाती है। Normal delivery चाहते हैं तो काफ़ी videos हमारे चैनल पर अपलोडेड हैं, उन टिप्स को आप फॉलो करिए, आपकी normal delivery में आपको सहायता मिलेगी। और जब बच्चा नीचे की ओर सिर करेगा, ठीक है, जो बच्चे की मूवमेंट है वो आपको नाभि के निचले हिस्सों में ज़्यादातर महसूस हो सकती है। और वैसे तो इस टाइम तक बच्चे की मूवमेंट बहुत कम हो जाती है, लेकिन बच्चे की मूवमेंट नाभि के आसपास आप महसूस कर रही हैं तो आप अनुमान लगा सकती हैं कि बच्चा नीचे की ओर आ चुका है। पेट पेट ज़्यादा कड़क आपको नाभि के निचले हिस्से में ही ज़्यादा महसूस होगा, जो कि बच्चे का नीचे सर करने की तरफ इशारा करता है। ठीक है, काफ़ी महिलाओं को डायरिया की समस्या रहती है, सांस लेने में काफ़ी ज़्यादा रिलीफ आपको मिलेगा क्योंकि बच्चे का प्रेशर नीचे आ जाएगा, फेफड़ों पर बच्चे का प्रेशर नहीं पड़ता है और सांस आप अच्छे से ले सकती हैं। तो ये सारे लक्षण आप तो ये सारे लक्षण आपकी normal delivery की तरफ इशारा करते हैं। इनमें से कौन-कौन से लक्षण आपको नज़र आ रहे हैं हमें comment बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।